हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल HansRaj study material में। फ्रेंड्स, जैसे कि हम बीईओ के लिए क्लास लेकर आते हैं, चार क्लासेज हम यहाँ कंप्लीट कर चुके हैं अपनी, और इनमें हमने तीन लेसन कंप्लीट किए हैं राष्ट्रीय आंदोलन से। तो इन तीन लेसन से रिलेटेड जो भी वन लाइनर क्वेश्चन बनते हैं वो हम यहाँ लेकर आए हैं। चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। पहला क्वेश्चन है, ये वन लाइनर क्वेश्चन है, एग्जाम ऑब्जेक्टिव टाइप होगा, लेकिन वन वन लाइनर ही क्वेश्चन है, ये वन वर्ड्स के क्वेश्चन हैं, इन्हें आप एक बार जरूर देख लें। पहला क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का मुख्य प्रभाव क्षेत्र कौन सा था? तो इसका मुख्य क्षेत्र था उत्तर मध्य भारत। उत्तर मध्य भारत। ये घोषणा कब हुई कि बहादुर शाह के उत्तराधिकारी को लाल किला छोड़कर कुतुब मीनार के पास एक छोटे भवन में रहना होगा? तो ये घोषणा की गई थी अठारह सौ उनचास में। किस वर्ष भारतीय सैनिकों के लिए समुद्र यात्रा अनिवार्य कर दी गई थी? ये कर दी गई थी अठारह सौ छप्पन में। किस क्षेत्र की सेवा अठारह सौ सत्तावन से पहले सैनिकों के लिए विदेश सेवा समझी जाती थी? तो ये किसके लिए समझी जाती थी? सिंध पंजाब के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के किस नेता का नाम डोडू पंत था? तो ये था नाना साहब का नाम। विद्रोह के दौरान दिल्ली में बनी प्रशासनिक समिति में कितने सदस्य थे? इसमें थे दस सदस्य। भारत में क्राउन के शासन की घोषणा कैनिंग ने नवंबर अठारह सौ अट्ठावन को कहाँ के दरबार में की थी? ये की थी इलाहाबाद के दरबार में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 19वीं शताब्दी में चेरो विद्रोह कहाँ हुआ था? चेरो विद्रोह हुआ था बिहार में। किस विद्रोह में बाउल संप्रदाय के अनुयायियों ने नेतृत्व प्रदान किया था? ये क्या था? पागलपंथी। पागलपंथी विद्रोह में। नायक विद्रोह कहाँ हुआ था? नायक विद्रोह हुआ था बंगाल में। किस विद्रोह के नेता ने फ्रांस और अमेरिका की से सहायता प्राप्त करने की कोशिश की थी? ये की थी त्रावणकोर विद्रोह में। त्रावणकोर विद्रोह के नेता ने फ्रांस और अमेरिका से सहायता की कोशिश की थी। मेरठ मेरठ हत्याकांड में अंग्रेजी कमान का प्रधान कौन था? वो थे general Hewitt. General Hewitt. Bahadur Shah second को किसने गिरफ्तार किया था? इन्हें गिरफ्तार किया था हडसन ने। किस क्षेत्र के अधिग्रहण के मामले में डलहौजी को कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स ने हटाया था? तो इन्हें हटाया था करौली के अधिग्रहण मामले में। करौली। अठारह सौ सत्तावन के बाद भारत की वित्तीय प्रणाली पर किसका अधिकार था? भारतीय प्रणाली पर अधिकार हो गया था भारत सचिव का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बर्दवान नहर टैक्स विरोधी आंदोलन किससे संबंधित है? ये संबंधित है बंकिम मुखर्जी से।
बंकिम मुखर्जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अवध रियासत का विलय अंग्रेजी कंपनी में किस आधार पर किया गया? तो इसका विलय किया गया था कुप्रशासन के आधार पर, कुप्रशासन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह कहाँ से शुरू हुआ था? ये शुरू हुआ था मेरठ से, 10 मई में शुरू हुआ था। यहाँ पर मंगल पांडे ने बैरकपुर छावनी में यूरोपीय अधिकारी की हत्या किस दिन की थी? तो इन्होंने जो यूरोपीय अधिकारी थे उसकी हत्या की थी 29 मार्च अठारह सौ सत्तावन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रुहेलखंड में रोहिला नेता कौन था जिसने ब्रिटिश शासन को चुनौती दी थी? तो वे थे अजीमुल्ला। सर्वप्रथम भारत में ईसाई मिशनरी की स्थापना की अनुमति कब दी गई थी? ये दी गई थी 1813 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दक्षिण भारत के किस राजा ने अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह नहीं किया था? तो ट्रावनकोर के राजा थे जिन्होंने इसमें जिन्होंने विद्रोह नहीं किया था। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम किस इतिहासकार ने कहा है? तो भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम कहा है वी डी सावरकर ने। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को सामान्य जनता का विद्रोह किस इतिहासकार ने कहा है? ये कहा था प्रोफेसर शशि भूषण चौधरी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संन्यासी विद्रोह मूलतः क्या थे? ये थे किसान, किसानों ने ये विद्रोह किया था। नेक्स्ट है, चुआर जनजाति कहाँ की जनजाति है? तो ये जनजाति है मिदनापुर की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मंगल पांडे ने किसको गोली मारी थी? तो मंगल पांडे ने बाघ को गोली मारी थी। 1840 के करीब कूका आंदोलन को किसने शुरू किया? तो ये शुरू किया था गुरु राम सिंह ने, गुरु राम सिंह ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1840 के करीब कूका आंदोलन को किसने शुरू किया था? तो ये शुरू किया था गुरु राम सिंह ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सामाजिक और आर्थिक सुधार की प्रक्रिया का सूत्रपात किस काल में किया गया? ये किया गया था 19वीं शताब्दी में, उपनिवेशी शासन काल में। सती प्रथा को किसने और कब गैरकानूनी घोषित किया? तो ये किया था लॉर्ड विलियम बेंटिक ने 4 दिसंबर अठारह सौ उनतीस को राजा राममोहन राय के प्रयासों से। राजा राममोहन राय ने ब्रह्म समाज की स्थापना 1828 में की थी। ब्रह्म समाज की स्थापना करने का उनका क्या उद्देश्य था? तो इन्होंने ब्रह्म समाज की स्थापना की थी जो धर्म में, हिंदू धर्म में मूर्ति पूजा, कर्मकांड और विश्वास फैल चुके हैं, उन्हें दूर करने के लिए।
कलकत्ता में हिंदू कॉलेज और वेदांत कॉलेज की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? ये की गई थी राजा राममोहन राय के द्वारा। प्रार्थना समाज की स्थापना किनके प्रयासों से हुई है? ये हुई थी केशव चंद्र सेन के प्रयासों से। प्रार्थना समाज किस धार्मिक सभा का पुनर्गठित रूप था जिसकी स्थापना पांडुरंग तारकडर ने की थी? तो ये था परमहंस सभा का पुनर्गठित रूप। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सती प्रथा का अंत किनके अथक प्रयासों के उपरांत संभव हो पाया? तो सती प्रथा का अंत हुआ था राज, राजा राम मोहन राय के प्रयासों से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यंग बंगाल आंदोलन की पहल मुख्य रूप से किसके द्वारा की गई थी? ये की गई थी हेनरी विवियन डेरोजियो के द्वारा। विधवा विवाह के पक्ष में किसके नेतृत्व में आंदोलन किया गया? ईश्वरचंद्र विद्यासागर के नेतृत्व में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक प्रसिद्ध समाज सुधारक कौन थे जिनका क्षेत्र बम्बई था? इन्होंने ब्राह्मण, ब्राह्मणों की सर्वोच्चता को चुनौती दी तथा हिंदुत्व को लोकप्रिय बनाने का प्रयास किया। इनका नाम क्या था ये पूछा है यहाँ पर, तो इनका नाम था बाल शास्त्री जाम्बेकर। कौन थे? बाल शास्त्री जाम्बेकर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेद समाज की स्थापना किसके द्वारा और कब की गई? वेद समाज की स्थापना की थी के श्रीधरालु नायडू ने अठारह सौ इकहत्तर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस मुस्लिम सुधारक ने हिंदुस्तान को दारुल हर्ब के, दारुल हर्ब से दारुल इस्लाम बनाने का आह्वान किया? तो ये क्या था? शाह अब्दुल्ला अजीज ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाबी आंदोलन का सर्वप्रथम नेतृत्व किसने किया? इसका सबसे पहले नेतृत्व किया था शाह वली उल्लाह ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सत्यशोधक समाज की स्थापना किसने और कब की? सत्यशोधक समाज की स्थापना की थी ज्योतिबा फुले ने अठारह सौ तिहत्तर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुलामगिरी नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसके लेखक थे ज्योतिबा फुले। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर्य समाज की स्थापना कहाँ और कब की गई? तो आर्य समाज की स्थापना की थी बम्बई में अठारह सौ पिछहत्तर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दयानंद सरस्वती के गुरु का नाम क्या था? तो इनके गुरु का नाम था बिरजानंद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फराजी आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था और इसका कार्य, मुख्य कार्य क्षेत्र किस स्थान पर था? तो फराजी आंदोलन का नेतृत्व किया था हाजी शरीयत अल्लाह ने और इनका कार्य क्षेत्र था पूर्वी बंगाल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुस्लिम समाज में सुधार लाने एवं उसमें व्याप्त कुरीतियों को दूर करने के लिए किस मुस्लिम आंदोलन द्वारा प्रयास किया गया? तो ये प्रयास किया गया था सर सैयद अहमद खां द्वारा। सॉरी, ये किया गया था अहमदिया आंदोलन के द्वारा। यह आंदोलन का नाम पूछा है तो वो था अहमदिया आंदोलन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस मुस्लिम समाज सुधारक को अंग्रेजों ने नाइटहुड की उपाधि प्रदान की थी? तो सर सैयद अहमद खां को नाइटहुड की उपाधि प्रदान की गई थी। देवबंद स्कूल किस प्रकार का आंदोलन था? धार्मिक या सामाजिक? इसका नेतृत्व किसने किया था? तो जो देवबंद स्कूल खोला गया था ये एक धार्मिक आंदोलन था और इसका नेतृत्व किया था मोहम्मद उल हसन ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंह सभा का आंदोलन, सिंह सभा आंदोलन का प्रारंभ कब और कहाँ हुआ था? तो इसका आंदोलन हुआ था अमृतसर में 1873 में। थियोसोफिकल आंदोलन को किन पाश्चात्य बुद्धिजीवियों द्वारा प्रारंभ किया? इसे प्रारंभ किया गया था मैडम एच पी ब्लावट्स्की और कर्नल एम एस अल्काट ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रहनुमाई माजदास्नान सभा की स्थापना किस संप्रदाय में सुधार लाने के लिए की गई थी? ये की गई थी पारसी, जो पारसी संप्रदाय है उसमें सुधार लाने हेतु। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर्य समाज के पवित्र ग्रंथ का नाम क्या है? तो आर्य समाज के पवित्र ग्रंथ का नाम है सत्यार्थ प्रकाश। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस चार्टर अधिनियम द्वारा ईस्ट इंडिया कंपनी का भारतीय व्यापार का एकाधिकार समाप्त कर दिया गया? ये किया गया था चार्टर एक्ट 1813। 1813 में जो चार्टर एक्ट आया था उसके तहत भारतीय व्यापार का एकाधिकार समाप्त कर दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इल्बर्ट बिल किसके समय में पेश किया गया? तो इल्बर्ट बिल इल्बर्ट बिल जो आया था वो आया था लॉर्ड रिपन के समय में। वर्नाकुलर प्रेस एक्ट किसके समय में प्रस्तुत किया गया था? इसे किया गया था लॉर्ड लिटन के समय में। इंडियन सोसाइटी की स्थापना किसने की थी? तो इंडियन सोसाइटी की स्थापना की थी आनंद मोहन बोस ने। पूना सार्वजनिक सभा की स्थापना किसने की थी? तो पूना सार्वजनिक सभा की स्थापना की थी गणेश वसुदेव जोशी ने। लैंड होल्डर सोसाइटी की स्थापना कब की गई? ये की गई थी 1838 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिशिर कुमार घोष किस समाचार पत्र से संबंधित थे? ये संबंधित थे आनंद बाजार पत्रिका से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बॉम्बे एसोसिएशन की स्थापना कब की गई? इसकी स्थापना हुई थी अठारह सौ बावन में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मद्रास महाजन सभा की स्थापना किस वर्ष हुई है? तो ये हुई थी अठारह सौ चौरासी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैक्सवेल ब्रूमफील्ड जांच समिति किस किस सत्याग्रह से संबंधित थी? तो मैक्सवेल ब्रूमफील्ड जांच समिति संबंधित थी बारदोली सत्याग्रह से। इंडिया लीग की स्थापना किसके द्वारा की गई? इंडिया लीग की स्थापना की थी शिशिर कुमार घोष ने। लंदन इंडियन सोसाइटी की स्थापना से कौन-कौन संबंधित थे? तो लंदन इंडियन सोसाइटी की स्थापना से संबंधित थे Firoz Shah Mehta, W C Banerjee. Next है, ईस्ट इंडिया एसोसिएशन की स्थापना कहाँ हुई थी? तो इसकी स्थापना हुई थी लंदन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेशनल इंडियन एसोसिएशन की स्थापना किसके द्वारा की गई? इस, इसकी स्थापना की थी मैरी कारपेंटर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिविल सेवा परीक्षा की अधिकतम आयु 21 वर्ष से घटाकर 19 वर्ष कर दिए जाने का विरोध किस संगठन के नेतृत्व में किया गया? तो ये विरोध किया गया था इंडियन एसोसिएशन के नेतृत्व में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केसरी समाचार पत्र का संपादक कौन था? केसरी समाचार पत्र के संपादक थे बाल गंगाधर तिलक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आनंद मठ पुस्तक के रचनाकार कौन थे? तो आनंद मठ पुस्तक के रचनाकार थे बंकिम चंद्र चटर्जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रस्तुत स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान किन किन भारतीय राजाओं को राष्ट्रीय हीरो के रूप में प्रस्तुत किया गया? तो ये किए गए थे अशोक, चंद्रगुप्त मौर्य और अकबर को। सामाजिक क्रांति के प्रणेता के रूप में किस भारतीय ने ख्याति पाई है? तो ये मिली है राजा राममोहन राय को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समाचार पत्रों पर लगा प्रतिबंध किन के प्रयास से समाप्त हुआ? तो ये भी राजा राममोहन राय के प्रयासों से ही समाप्त हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रार्थना समाज की स्थापना किसने की? तो प्रार्थना समाज की स्थापना की थी आत्माराम पांडुरंग ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सत्यार्थ प्रकाश नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो सत्यार्थ प्रकाश नामक पुस्तक के लेखक हैं स्वामी दयानंद सरस्वती। ब्रह्म समाज की स्थापना किसके द्वारा की गई? तो जो ब्रह्म समाज की स्थापना की गई थी केशव चंद्र सेन के द्वारा। सती प्रथा पर किस वर्ष प्रतिबंध लगाया गया? सती प्रथा पर अठारह सौ उनतीस में प्रतिबंध लगाया गया था। अठारह सौ छप्पन में विधवा पुनर्विवाह कानून किनके प्रयासों से बनाया गया? तो इसमें अहम भूमिका निभाई थी ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने। तो ये थे कुछ क्वेश्चन जो हम अब तक के हमने जो तीन लेसन किए हैं उनसे रिलेटेड वन लाइनर क्वेश्चन जो भी थे वो हम आज यहाँ लेकर आए थे। इसके बाद जो आगे के लेसन होंगे उनसे संबंधित हम वन लाइनर क्वेश्चन लेकर आएंगे और जब ये हमारा पूरा टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा राष्ट्रीय आंदोलन, तब हम इसके लिए ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन की एक टेस्ट सीरीज लेकर आएंगे। तो फ्रेंड्स, आपको हमारे आज की ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और अगर पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। चलिए मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में।